iOS update के बाद Facebook बहुत सारे चेंजेस लेकर आया है, जिसमें से टारगेटिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रहा है चेंजेस का, ठीक है। अभी रिसेंट में बहुत सारे अपडेट आए थे जिस पे मैंने वीडियो बनाई, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो आप वो चेक कर सकते हो। इसमें हम बात करने वाले हैं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अबाउट connection targeting, ठीक है। एक नया अपडेट है ये, आप ये मान सकते हो, हो सकता है आपके एड्स मैनेजर में आ चुका हो। connection targeting यानी कि एक नया टाइप की टारगेटिंग, नया टाइप की टारगेटिंग हम कह रहे हैं, बट हाँ ये थोड़ा सा रिलेटेड है तो custom targeting and custom audience and lookalike audience के साथ ही रिलेट करता है। लेकिन इसमें Facebook ने इस चीज़ को अलग से आपके एडसेट लेवल पर एक अलग से एक सेक्शन दे रखा है। जैसे आप डिटेल टारगेटिंग का सेक्शन है, कस्टम ऑडियंस का सेक्शन है, वैसे ही आपका connection targeting का भी एक सेक्शन आ चुका है। तो अब connection targeting क्या होती है, आप कैसे इसे कर सकते हो, ठीक है, यानी कि मैं भी आपको दिखाऊंगा लैपटॉप स्क्रीन पर कि कैसे आप उसे कर सकते हो, प्लस वो क्या होती है और you know आगे आप कैसे जाओगे, और प्लस Facebook उसके बारे में क्या कह रहा है उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो अगर आप नए हो चैनल पर तो मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करो Facebook ads online business के रिगार्डिंग वीडियो देखने के लिए, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करो। और अगर आप ऑलरेडी सब्सक्राइब हो तो आपके लिए इधर एक बटन होगा जो लाइक का बटन है, लाइक कर दो ताकि वीडियो रैंक वगैरह करे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हम रीच आउट कर पाए एंड ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की हेल्प हो पाए, ठीक है। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ की connection targeting क्या है। connection targeting आप ये एक है जो Facebook कह रहा है कि भाई हम उन लोगों को ऐड दिखाएंगे जो आपसे किसी ना किसी तरह से कनेक्टेड है, ठीक है। अब कनेक्टेड का क्या मतलब है वो मैं बताता हूँ। यानी कि कोई भी ऐसे लोग जो आपसे या आपकी मतलब आपसे यानी कि आपके ब्रांड से, आपके बिजनेस से, अगर आपका खुद का पर्सनल ब्रांड है, यानी कि जैसे मेरा ब्रांड पर्सनल ब्रांड है, ठीक है, प्लस और भी अदर जैसे ecommerce ब्रांड हम रन करते हैं, तो मतलब जो भी आपका बिजनेस आप ऑनलाइन रन कर रहे हो Facebook के थ्रू, इंस्टाग्राम के थ्रू, तो जो भी लोग आपसे कनेक्टेड है, आप कनेक्टेड की डेफिनेशन जो Facebook ने दी है वो ये दी है कि भाई उन लोगों ने आपके पेज के साथ या आपके किसी भी इवेंट के साथ या किसी भी ऐप के साथ अगर इंगेज कर रखा है, ठीक है, या आप वो आ, किसी भी तरीके से आपसे जुड़े हुए हैं, तो उन्हें हम एज अ कनेक्टेड मानेंगे, ठीक है, वो लोग या फिर उनके दोस्त भी। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आप आप अगर मेरे पर्सनल ब्रांड से कनेक्टेड हो, ठीक है, तो जो आपका अगर कोई दोस्त भी है तो वो भी मेरे से कनेक्टेड रहेगा, यानी कि फ्रेंड ऑफ फ्रेंड जैसे पहले चलता था शुरुआत में, आपको अगर याद हो तो Facebook में फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स भी आता था, जहां पर आप फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स सर्च कर सकते थे। थोड़ा सा नॉस्टैल्जिक हो रहा है बट हाँ, वहां पर आप फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स में भी जा सकते थे। तो उसी टाइप का कुछ है यहाँ पर Facebook ने, जो मैं आपको एक बताता हूँ, पर्सन में भी connected if they are engaged with them और a friend of someone who has, ठीक है। अगर आपका दोस्त भी किसी से आ, आ, आप यानी कि आप अगर मेरे से कनेक्ट करते हो तो मैं आपके दोस्त तक भी बेसिकली टारगेटिंग कर सकता हूँ, जो आपका फ्रेंड होगा इंस्टाग्राम मतलब Facebook पे वगैरह, इंस्टाग्राम पे, जो भी आप लोग आपसे कनेक्ट है। बेसिकली आप फ्रेंड का मतलब ये भी हो सकता है कि जो लोग आपसे जुड़े होंगे, यानी कि आपसे जो लोग आपको जो लोग फॉलो करते हैं, आप जिन लोगों को फॉलो करते हो। फिलहाल ये काफ़ी न्यू है तो इतनी ज़्यादा इसके बारे में नॉलेज नहीं है, बट फिर जो भी Facebook ने यहाँ पर बताया है मैं वो आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो कनेक्शन का मतलब यही हो गया कि भाई या तो आपसे जो भी लोग कनेक्टेड है वो भी मेरे ब्रांड के साथ जुड़ सकते हैं। अब ये कनेक्शन का जो क्या है, ये कनेक्शन में बहुत सिंपल सी चीज़ें Facebook ने दे रखी है। या तो एक खुद से वहाँ का जो प्री डिफाइंड है Facebook का, ठीक है, यानी कि जब आप कनेक्शंस पे जाओगे, जो अभी मैं दिखाता हूँ आपको, कनेक्शंस पे जाओगे तो कुछ चीज़ें प्री डिफाइंड है और कुछ है कि आप अपने आप एडवांस कॉम्बिनेशन भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे एडवांस कॉम्बिनेशन का नाम दिया गया है तो आप वो चीज़ भी कर सकते हो।
अब यहाँ पर एक चीज़ जो Facebook ने बताई है कि भाई जब आप कनेक्शन को यूज़ करते हो, जो भी आप कनेक्शन बनाओगे उस कनेक्शन से आपके पास एक ऑडियंस साइज आएगा। अब उस ऑडियंस साइज में Facebook खुद से ट्राई करेगा, ठीक है, कि कौन से ऐसे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा बेटर परफॉर्म करने वाले हैं आपकी उस पर्टिकुलर ऑडियंस के लिए, ठीक है, यानी कि वो ऑटोमेटिक उसके अंदर जाने वाला है। तो अभी चलते हैं हम जरा लैपटॉप स्क्रीन पर और देखते हैं कि कैसे जाकर के आप कनेक्शंस बना सकते हो। प्लस एक और चीज़ जो यहाँ पर Facebook ने लिखी थी दैट इज़, मैं आपको वो पूरा स्टेटमेंट दे देता हूँ। The statement is we automatically try to find people likely to get results you told us to optimize for in an ad set creation, ठीक है। जिस भी एड सेट में जो आप ऑप्टिमाइज, जो आप रिजल्ट चाहते हो, फॉर एग्जांपल आप कन्वर्जन इवेंट चला रहे हो, आपको परचेस का रिजल्ट चाहिए या फिर आपको लीड चाहिए, तो जिस भी इवेंट के लिए आपने ऑप्टिमाइज किया है उस इवेंट के लिए Facebook ऑटोमेटिकली ट्राई करेगा लोगों को खोजने की, ताकि यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा रिफाइनिंग की जरूरत ना हो। यहाँ पर एक स्टेटमेंट है, because of this you don't don't have to worry about refining too much, ठीक है, यानी कि रिफाइनिंग टू मच मेरे हिसाब से यहाँ पर Facebook का एक ये भी कहना है कि आप ब्रॉड जाओ, ठीक है, यानी कि आप ब्रॉड टारगेटिंग करो, आ, क्योंकि इसी स्टेटमेंट में एक और स्टेटमेंट था जहां पर Facebook ने यह भी कहा है कि आ, आप ज़्यादा कनेक्शंस में एडवांस कॉम्बिनेशन में ज़्यादा आपको चीज़ें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, यानी कि बहुत ज़्यादा आपको डीपर लेवल पर नहीं जाना है जिससे आपकी ऑडियंस साइज बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक हो जाएगी, जिसके कारण जो रीच होगी वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो एक चीज़ ये भी यहाँ पे हिंट है कि भाई थोड़ा सा ब्रॉड जाओ। सेकंड चीज़, अभी हम चलते हैं हमारे लैपटॉप स्क्रीन पर और देखते हैं कि कैसे आप एडवांस कॉम्बिनेशन करोगे, ठीक है। तो अभी हम लैपटॉप स्क्रीन पर आ चुके हैं। फिलहाल ये कोई कैंपेन चल रहा है हमारा, एक ये कैंपेन है जिसमें हमें सात परचेज आई है आज के दिन, which is today one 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 पे eighty eight rupees per purchase, one forty three rupees per purchase. खैर इसके बारे में बाद में बात करेंगे। हम चलते हैं हमारे एडवांस पे। तो एक मैं कैंपेन खोल लेता हूँ, ठीक है, जो कैंपेन हमारा बंद है क्योंकि जो चल रहा है उसके साथ छेड़छाड़ करना मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। तो हम एक कैंपेन खोल लेते हैं, ये इंगेजमेंट वाला कैंपेन खोल लेते हैं, ठीक है। इसमें हम एक बार एडिट करते हैं या फिर इसको मैं डुप्लीकेट कर देता हूँ एक बार, ताकि इसमें कुछ दिक्कत ना हो। तो बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर सेम रहेंगी, ठीक है। बस आपको अगर एडवांस के बारे में जानना है कि एडवांस का है, तो यहाँ पर आपको कहीं पे एडवांस का ऑप्शन तो दिख नहीं रहा है, या फिर कनेक्शन का ऑप्शन तो आपको यहाँ पर दिख नहीं रहा है कि भाई कहाँ पे कनेक्शन लिखा हुआ है। अब आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको शो मोर पे आप करोगे, ठीक है। जब आप शो मोर पे करोगे तो आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा कनेक्शंस का, ठीक है। कनेक्शंस का अब यहाँ पर जो आप देख रहे हो, यहाँ पर जो लिखा है new connections you will create will become look alike and custom audiences. If you have existing connection we will convert it for you to give you more flexibility with your audience. You will be still able to reach people who have specific kind of connection for your page, to your page, app or event, ठीक है। तो बेसिकली जो मैंने आपसे कहा कि ये एक तरीके से आपका audience, custom audience lookalike में भी जाकर जुड़ सकता है, बिकॉज जो लोग आपसे कनेक्ट कर रहे हैं, है ना, वो आपकी कनेक्टेड, यानी कि जो लोग आपसे इंगेज किए हुए हैं, जैसे Facebook ने कहा कि जो लोग इंगेज किए हुए वही आपके कनेक्शन है। तो यहाँ पर क्या है कि आप कस्टम ऑडियंस जैसे क्रिएट करते हो कि भाई जो लोग हमसे इंगेज किए हुए हैं उनको हम दोबारा से रीच कर पाएँ, तो वही सेम चीज़ है। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है, एडिट करोगे तो यहाँ पर जैसे मैंने बोला था कि कुछ प्री डिफाइंड मिलता है, जैसे पीपल हु करंटली लाइक और फॉलो योर पेज, जो भी आपका पेज है उस पेज को जो लोग फॉलो करते हैं, आप यहाँ पर सिंपल्स को क्लिक करोगे तो ये उन लोगों को भी टारगेट करने लगेगा, ठीक है। People similar to those who currently like और फॉलो टू योर पेज, यानी कि बेसिकली जो लोग आपके पेज के जैसे मतलब जो लोग आपको फॉलो करते हैं उन उनके सिमिलर काइंड ऑफ इंटरेस्ट जिनके हैं उन लोगों को आ, उन लोगों तक पहुंचना, ठीक है। या फिर exclude people who currently like और फॉलो योर पेज, ये आप तीन यहाँ पर ऑप्शन है। उसके बाद फिर ऐप्स में अगर आपने कोई ऐप क्रिएट कर रखा है, ऐप के लिए आपको ये चीज़ मिल जाएगी, ठीक है। इवेंट्स में है, अगर आपने कुछ इवेंट्स के लिए किए थे तो वो यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एडवांस कॉम्बिनेशंस मिलता है। एडवांस कॉम्बिनेशन जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ये देख रहे हो आप कि आपको पेजेस का ऑप्शन मिल रहा है कि आप यहाँ पर पेजेस वगैरह ऐड कर पाओ, जो भी आपके पेजेस हैं। अगर मान लो आप मोर देन वन पेजेस है आपके, ठीक है, तो आप उन पेजेस को यहाँ पर डाल सकते हो। जैसे मैं अगर आपको दिखाऊँ तो मैं अगर यहाँ पर अपने पेज का नाम डालूं, ठीक है, तो ये देखो यहाँ पर Gaurav Srivastava पेज लिख के आ रहा है। जो लोग भी मेरे पेज से इंटरेक्ट किए होंगे, ठीक है, उन लोगों को मैं टारगेट कर सकता हूँ यहाँ पर। ये बेसिकली कस्टम ऑडियंस में भी आप कर सकते हो, बट यहाँ पर अलग से कुछ चीज़ें Facebook दे रहा है तो हम उसे भी ट्राई करेंगे, ठीक है। ये चीज़ हो गया। प्लस आप और भी अलग अलग पेजेस जो आपसे जुड़े हुए हैं, ठीक है, यानी कि जिनके आप एडमिन हो, उन्हें आप टारगेट कर सकते हो, क्योंकि मैंने अभी और पेजेस को ट्राई किया तो और अलग पेज तो नहीं आ रहे हैं यहाँ पर, बट अपने पेजेस आ सकते हैं। प्लस अगर आपने कोई ऐप बनाया होगा तो जैसे यहाँ पर आ रहा है इंटरेस्ट सर्चर, ये हमारा एक ऐप है जो मतलब Facebook में आपने बनाया हुआ है, Facebook में हमने बनाया हुआ है फॉर सर्चिंग द इंटरेस्ट, तो वो उसके लिए आपको ऐप यहाँ पर डिवाइड करा। तो यहाँ पर जो भी पेजेस आप जिन पेजेस के एडमिन हो वो यहाँ पर आप अपने ऐड करके टेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक तरीका है कनेक्शंस के लिए कि आप कैसे connection targeting का यूज़ करोगे, ठीक है, connection targeting का। अब यहाँ पर बेसिकली आप तो आप एडवांस कॉम्बिनेशन कर लो या फिर आप ये पीपल हु लाइक लाइक और फॉलो योर पेज कर लो। अब जैसे मैं ये करता हूँ people who like and follow my page, simple चीज़, ज़रा मैं यहाँ पर इन चीज़ों को हटा दूँ एक बार, ठीक है। इंटरेस्ट टारगेटिंग को हटाते हैं जो हमने डुप्लीकेट कर रखी थी। ये बेसिकली एक इंगेजमेंट कैंपेन है जो चल रहा है, ज़्यादा बजट नहीं, सौ रुपये पर डे पे बस हमने इंगेजमेंट के लिए चला रखा है इसको, ठीक है। उसके बाद कनेक्शन में हमने क्या किया है, people who follow and like our page हमने ये किया। उसके बाद हम इसे रन कर देंगे ऐड को, ठीक है। अब यहाँ पर ऐड अ पेज करेंगे, लेट सपोज हम यहाँ पर अपना पेज ऐड करते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पर अपना पेज ऐड कर दिया। पेज ऐड करने के बाद आपको यहाँ पर आपकी ऑडियंस साइज़ मिलेगी, अनअवेलेबल है क्योंकि शायद पेज की जो साइज़ होगी आ, बहुत कम है। Your connection was successfully converted to people who currently like और follow your page, scroll up to see your new audience, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर रीच काफ़ी कम है इसकी क्योंकि शायद मेरे पेज पे उतने ज़्यादा डेटा अवेलेबल नहीं है इसलिए। लेकिन हाँ, अगर आपके पेज पे बहुत ज़्यादा डेटा अवेलेबल है तो आप यहाँ पर ये चीज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर हो क्या सकता है, यहाँ पर आप ये भी कर सकते हो कि अगर आपने काफ़ी ज़्यादा अपने पेज को बूस्ट कर रखा है, इंगेजमेंट कैंपेन चला रखे हैं, तो आप यहाँ पर उन चीज़ों को यूज़ कर सकते हो सो दैट कि आपका जो you know performance है वो इंक्रीज हो जाए। एक और चीज़ कि ये जो है ये बहुत ही न्यू लेवल पर है, अभी तक मैंने connection targeting को ट्राई नहीं किया है। बस यहाँ पर जो अपडेट आया था तो वो अपडेट मेरे को बताना था, तो वो अपडेट के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है कि आपके साथ भी हो सकता है ये ऑप्शन आया हो। तो आपने अगर टेस्ट कर लिया तो कमेंट सेक्शन में बताओ कि भाई अगर आपने टेस्ट किया तो आपको क्या रिजल्ट मिल रहा है। बाकी मैं इसे टेस्ट करूँगा और टेस्ट करने के बाद जो रिजल्ट आएंगे वो मैं आपसे शेयर करूँगा। तो यही थी हमारी connection targeting. Connection targeting के बारे में आपको पता चल गया होगा, प्लस और भी जो नई नई चीज़ें अपडेट्स आ रही हैं उनके बारे में भी मैं वीडियो बनाता रहूँगा। तो मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, बिल्कुल फ्री है, कोई दिक्कत नहीं। और हाँ, एक हमारा Facebook ads के लिए वेबिनार हो रहा है, अगर आप चाहते हो Profitable वेबिनार रन करना, आप ecommerce स्टोर है आपका, आप कोच हो, आप फ्रीलांसर हो, आपको Facebook ads के बारे में जानकारी चाहिए कैसे आप Facebook ads को प्रॉफिटेबली रन कर सकते हो, तो वेबिनार है, फ्री वेबिनार है फिलहाल तो।
आप रजिस्टर कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। आ, बस यही थी वीडियो इस, अ, connection targeting के ऊपर। बाकी मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।